नमस्कार दोस्तों, एक सौ छप्पन तीन crpc का प्रार्थना पत्र आप देते हैं fir रजिस्टर्ड करने के लिए, और जब आप प्रार्थना पत्र देते हैं तो पूरी तैयारी के साथ देते हैं कि कोई कमी कहीं न रह जाए जिससे आपकी fir रजिस्टर्ड ना हो। आपका advocate पूरी तरीके से हर डॉक्यूमेंट को भलीभांति जांच परख के इसके बाद ही court के सामने पेश करता है। लेकिन उसके बाद भी कुछ ऐसे डॉक्यूमेंट होते हैं या ऐसा रिकॉर्ड होता है जो आप चाहें भी तो भी पेश नहीं कर सकते हैं, ख़ासतौर पर अगर वो रिकॉर्ड Public Documents नहीं है तो। और बहुत से डॉक्यूमेंट ऐसे हैं जो Public Documents नहीं है, और जब Public Documents नहीं है तो आपको वो डॉक्यूमेंट मिल नहीं सकते हैं ईजिली। तो भाई आपने एक सौ छप्पन तीन crpc का प्रार्थना पत्र तो दे दिया, लेकिन अब अगर मान लीजिए कोई बैंक ट्रांजैक्शन का मैटर है तो भाई बैंक ट्रांजैक्शन किसी व्यक्ति का पर्सनल अकाउंट है और उसे बैंक किसी अन्य पर्सन के साथ उसकी डिटेल्स शेयर करे ऐसा पॉसिबल नहीं है, या तो बाई court ऑर्डर हो, court ऑर्डर करे तो ही पॉसिबल है। अब आपने एक सौ छप्पन तीन crpc में प्रार्थना पत्र दे दिया किसी मैटर में, किसी केस में, लेकिन एक महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंट ये था कि हाँ ये ट्रांजैक्शन हुआ था या नहीं हुआ था, ये कैसे पता चले। अब उसकी डिटेल्स आप कह के चल रहे हैं कि हाँ ये ट्रांजैक्शन बैंक में नहीं हुआ था, लेकिन आपके पास ऐसा कोई प्रूफ नहीं है। तो क्या इस सिचुएशन में court संबंधित बैंक से जब आप एक सौ छप्पन तीन crpc का प्रार्थना पत्र देते हैं ट्रांजैक्शन की डिटेल मंगवा सकती है? तो बने रहिए वीडियो में अंत तक, जानकारी मिलेगी आपको पूरी। फ्रेंड्स, एक सौ छप्पन तीन crpc का प्रार्थना पत्र तभी दिया जाता है जब थाने पर fir रजिस्टर्ड ना हो, जिले के एसपी को प्रार्थना पत्र दें तब भी fir रजिस्टर्ड ना हो, और फिर आप आ जाइए इसके बाद court में एक सौ छप्पन तीन crpc का प्रार्थना पत्र। आप कोशिश तो यही करते हैं कि सारे डॉक्यूमेंट लगा के आप दें, ताकि अगर ग्राउंड बनता है तो court कहीं ना कहीं थाने से रिपोर्ट आने के बाद fir रजिस्टर्ड करने का आदेश पारित कर दे। लेकिन प्रैक्टिकली कभी ना कभी कुछ ना कुछ कमियां रह जाती हैं, जैसा कि मैंने बताया कि जब कोई Public Documents नहीं होता है, यानी जो आप सामान्य व्यक्ति को, किसी व्यक्ति को उपलब्ध नहीं कराया जा सकता है क्योंकि वह Public Documents नहीं है, तो उस सिचुएशन में ऐसे डॉक्यूमेंट को court ही मंगवा सकती है। वो चाहे कोई बैंक में ट्रांजैक्शंस का मैटर हो, किसी अन्य ऑफिस में ऐसा कोई दस्तावेज हो जो गोपनीय है, जो किसी व्यक्ति को प्रोवाइड नहीं कराया जा सकता है, बाई court ऑर्डर ही किया जा सकता है, या अगर कोई fir से रिलेटेड मैटर है तो उस सिचुएशन में दिया जा सकता है। कोई सीसीटीवी फुटेज ऐसी है, मान लीजिए किसी एटीएम की सीसीटीवी फुटेज है, तो जनरली वो किसी आम व्यक्ति को प्रोवाइड नहीं कराई जा सकती है। जब उस पर court कोई ऑर्डर करे या fir कोई रजिस्टर्ड हो उसमें investigation का मैटर आए, तो उस सिचुएशन में ही उस फुटेज को यूज़ किया जा सकता है। बैंक से अधिकार स्वरूप जो भी इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर है वो मांग सकता है या बाई court ऑर्डर वो चीज़ें प्रोवाइड कराई जाएंगी। अदरवाइज़ कोई जनरल पर्सन सोचे तो उसको नहीं मिलेगा। तो अगर मान लीजिए कोई ऐसा मैटर है जिसमें बैंक में कोई ट्रांजैक्शन हुआ है ऐसा कह के और कोई संपत्ति खरीदी गई या बेची गई, ऐसा कुछ किया गया, लेकिन वह वास्तविक में ट्रांजैक्शन नहीं हुआ था, तो उस ट्रांजैक्शन की डिटेल आपको तो मिलेगी नहीं इजीली। आप किसी तरह से मान लीजिए कोई लिंकअप आपका हो, आप निकलवा लें तो अलग बात है, अदरवाइज़ वो Public Documents नहीं है, तो आपको डिटेल वो नहीं मिल सकती क्योंकि वो किसी व्यक्ति की पर्सनल अकाउंट की डिटेल्स हैं। व्यक्ति की पर्सनल डिटेल्स किसी से शेयर नहीं की जा सकती हैं, ये बैंक का दायित्व भी है। तो भाई उस सिचुएशन में बैंक अगर court ऑर्डर करती है तो फिर बैंक को वो डिटेल प्रोवाइड करवानी होगी कि ये ट्रांजैक्शन हुआ था या नहीं हुआ था, ये अकाउंट बैंक में है या नहीं है, क्या स्थिति इसमें है। मीन्स अगर आप एक सौ छप्पन तीन crpc का प्रार्थना पत्र देते हैं, कोई डॉक्यूमेंट अगर आप नहीं लगा पाते हैं क्योंकि वह Public Documents नहीं है, तो उस सिचुएशन में बाई court ऑर्डर court वह डॉक्यूमेंट मंगवा सकती है, चाहे वो किसी भी गवर्नमेंट ऑफिस में हो या कहीं भी हो। तो आप जब भी एक सौ छप्पन तीन crpc का प्रार्थना पत्र दें तो ये ध्यान रखें कि अगर कोई डॉक्यूमेंट आप नहीं लगा पाते हैं तो आप court में इस संबंध में अपनी बहस ज़रूर रखिए, अपनी बात ज़रूर रखिए और court ऑर्डर करके उस डॉक्यूमेंट को संबंधित बैंक से या संबंधित किसी भी ऑफिस से, किसी कार्यालय से, जो भी मान लीजिए जहाँ भी वो डॉक्यूमेंट है वहाँ से वह डॉक्यूमेंट या डिटेल्स मंगवाई जा सकती हैं। तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ एक नए वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।